बेटा, इस घनघोर जंगल में मुझ साधु के पास रोजाना क्यों चक्कर काटते हो? मैं देख रहा हूँ लगातार तीन वर्ष से तुम रोजाना आते हो और आकर के यहाँ झाड़ू भी लगाते हो, दंडवत करते हो, कुछ अपने मन की बात बोलते नहीं हो, बैठते हो काफ़ी देर तक फिर चले जाते हो। मेरे मन में बहुत दिन से आ रहा था कि मैं पूछूं, किंतु मैं सोचता था शायद तुम अपने आप बताओ। अब तीन वर्ष हो गए तुमको, एक दिन भी तुमने नागा नहीं किया है, रोजाना आए हो, किस काम के लिए आते हो कुछ कहते भी नहीं हो। तो मैंने सोचा आज मैं ही पूछूं, इसलिए आज मैं तुमसे पूछ रहा हूँ। बाबा ने नित्य प्रति सेवा में आने वाले एक बंगाली बाबू से ये बात पूछी। बड़ा शांत गंभीर बंगाली बाबू बोले, बाबा मुझे विश्वास है कि आप सिद्ध संत हैं, आपके चरणों का दर्शन करने से मेरी एक इच्छा पूर्ण हो जाएगी। बाबा ने कहा, बेटा क्या इच्छा है तुम्हारी? बंगाली बाबू ने कहा कि मेरे कोई संतान नहीं है और मुझे ये विश्वास है कि मैं आपका दर्शन करूंगा तो मेरी इच्छा पूर्ण होगी। बाबा ने कहा कि कुटिया के पास में ही शंकर जी का जो मंदिर है वहाँ रोजाना पूजन किया करो, तुम्हारी इच्छा पूर्ण हो जाएगी। बस वो सज्जन ने रोजाना शिव जी का पूजन करना प्रारंभ कर दिया और कुछ दिन के बाद ये आकर के बाबा से बताया, बाबा आपके आशीर्वाद से, भगवान शिव की कृपा से मेरी पत्नी गर्भवती हो गई है। बाबा ने कहा, जब बालक पैदा हो तो लेकर के आना। और वे सज्जन बाबा की बात को बहुत सावधानी से दिमाग में रखे थे। जब बच्चे का जन्म हुआ उसी समय लेकर के आए। बाबा ने सिर पर हाथ फेरा और कहा, ये बहुत बड़ा जबरदस्त भक्त बनेगा और बहुत सच्चा परोपकारी बनेगा। ये शिव जी की कृपा से जन्म लिया, साधारण बालक नहीं है। बाबा ये बोल करके और घनघोर जंगल में जहाँ उनकी कुटिया थी उसके अंदर चले गए और ये लेकर के बच्चे को घर आए। बच्चे का नाम रखा उपेंद्र दत्त। ये बंगाली ब्राह्मण थे।
पाँच साल के जब हुए तो पढ़ना शुरू किया। पढ़ने में अत्यंत कुशाग्र बुद्धि थी, जो भी एक बार सुन लेते थे सब याद हो जाता था। पढ़ाई लिखाई में उत्तरोत्तर विकास के पथ पर ही बढ़ते गए। बहुत अच्छे नंबरों से इन्होंने बहुत अच्छे नंबरों से एमए पास किया, वकालत भी पास किया उस ज़माने में, कम से कम सत्तर वर्ष पहले की, सत्तर अस्सी वर्ष पहले की बात है ये। और जो भी कोई इनसे पढ़ने आता था तो ये मना नहीं करते थे, सबको पढ़ाते थे, पैसा किसी से नहीं लेते थे। फिर काशी में एक बहुत अच्छी सरकारी नौकरी मिल गई, सरकारी कॉलेज में टीचर हो गए। भगवान से बहुत प्रेम था इनका, रामायण विशेष रूप से पढ़ते थे। और बाद में इनका ट्रांसफ़र काशी से फैज़ाबाद हुआ और फैज़ाबाद में जब ये आए तब इनको अयोध्या जी में एक महान गुरु की प्राप्ति हो गई और वहाँ उन्होंने दीक्षा लिया और मंत्र लेकर के साधना में लग गए। निरंतर साधना में भी आगे बढ़ते चले जाते थे, जैसे रुकने का इनका स्वभाव ही नहीं था। धीर गंभीर उपेंद्र दत्त अपने कॉलेज में एक सुप्रसिद्ध टीचर माने जाते थे। बड़े शांत गंभीर और अपनी नौकरी का सारा कार्य ईमानदारी से करते हुए दूसरों के लिए भी परोपकार में लग जाते थे। जो भी कोई पढ़ता था उसको पढ़ाते थे और भगवान की भक्ति में भी किसी भी प्रकार से कोई लापरवाही नहीं, बहुत सावधानी से भजन करते थे। भगवान कृष्ण से बहुत प्रेम था इनको। पढ़ते तो रामायण थे, रामायण पढ़ते थे, लेकिन भगवान कृष्ण से बहुत प्रेम था। इनके गुरुदेव ने चार भुजा के श्री कृष्ण दिए थे और उनकी सेवा में बड़े भाव से लगते थे। इनके दो बच्चे थे, वो भी इनकी देखा देखी भक्ति में ही लग गए। महाराज, जब भक्ति बहुत ऊंचाई पर पहुंचती तब भगवान लीला करना शुरू करते हैं। ऐसी भक्ति थी कि इनके साथ भगवान लीला करते थे। उपेंद्र दत्त के ऊपर भगवान की बहुत बड़ी कृपा थी। विविध प्रकार की, नाना प्रकार की लीलाएं होती थी इनके साथ। एक लीला भगवान ने ऐसी की कि जो सबके सम्मुख प्रमाण बन करके आ गई।
बहुत साधना में इनका जीवन था। वो अपने मकान के बरामदे में लेटते थे रात को और अंदर कमरे में उनकी पत्नी लेटती थी। पत्नी ने दरवाज़ा अंदर से बंद कर रखा था और ये बरामदे में सो रहे थे। जाड़े का महीना था और भगवान कृष्ण के कुछ भजन गुनगुनाते गुनगुनाते प्रभु को याद करते करते सो गए। एक हल्का सा लिहाफ ओढ़े हुए थे। रात को इनको अंदाज लगा कि मेरे लिहाफ का वजन कुछ बढ़ गया है और खूब गर्मा रहा है, ठंड जैसे भग गई है, अंदर अंदर खूब गर्मी हो रही है। तो इन्होंने आँख खुल गई तो लिहाफ उलट के देखा कि आज इसमें गर्मी इतनी क्यों हो रही है, थोड़ा सा वजन भी बड़ा लग रहा है, वो गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो रही, क्या बात है। तो देखा कि लिहाफ के ऊपर एक बहुत चमचमाता हुआ पीताम्बर डाला हुआ है। तो नींद को तो खुल गई थी, लेकिन पत्नी को नहीं जगाया। वो लिहाफ को हाथ में ले करके बहुत प्रेम से वही देखते रहे, भगवान को याद करते रहे। जब पत्नी जगी, कुछ आवाज़ उसकी आई दरवाजे की, तो उन्होंने दरवाज़ा खुलवाया और अपनी पत्नी से पूछा उपेंद्र दत्त जी ने कि मेरे लिहाफ के ऊपर ये पीताम्बर इतना सुंदर सा कौन डाल गया? तो उसने कहा कि मैंने तो दरवाज़ा भी नहीं खोला, मुझको मालूम भी नहीं, अपने घर में तो ऐसा पीताम्बर है भी नहीं, और मैंने तो दरवाज़ा भी नहीं खोला, मुझको तो पता भी नहीं चला कि कौन आपके पास आया और आपके लिहाफ के ऊपर ये पीताम्बर कौन डाल गया, मुझको नहीं मालूम। मैंने तो अंदर से जंजीर बंद कर रखा था, दरवाजे में लगा रखा था, वो तो मैं बाहर आती तो शायद पता भी चलता। तो उपेंद्र दत्त ने कहा भगवान की कोई लीला हुई ऐसा लगता है मुझे, और बस वो किसी को बताया नहीं, अपनी पत्नी को बताए और खुद उस पीताम्बर को बड़े प्यार से उसको अंदर ही ओढ़ते थे पूजा के समय। फैजाबाद में गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाते थे और अयोध्या जी में ही रहते थे। तो अयोध्या जी में उनके गुरुदेव भी थे। एक दिन उनके गुरुदेव कृपा करके उपेंद्र दत्त जी के घर पधारे। उनके साथ कुछ खास साधु थे जो उनके साथ ही आए थे। तो उन्होंने कहा, गुरुदेव एक घटना मेरे साथ घटी, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ।
गुरुदेव ने पूछा, बेटा क्या बात है? बोले, गुरुदेव जैसा मैंने अभी सुनाया, पूरी बात सुना दिया कि रात में मैं सो रहा था, मेरे लिहाफ के ऊपर कोई पीताम्बर डाल गया। मैं उसको दिखाता नहीं हूँ किसी को, केवल अपनी पत्नी को मैंने दिखाया। मैं वो आपको दिखाना चाहता हूँ, वो पीताम्बर पता नहीं कौन डाल गया और मेरे तो समझ में नहीं आ रहा है, ऐसा चमकदार और इतना सुंदर पीताम्बर तो मैंने आज तक देखा भी नहीं। जब उन्होंने गुरुदेव को दिखाया, वो सिद्ध पुरुष थे, उन्होंने देखते ही कहा, बेटा बंगाली बाबू उपेंद्र दत्त, ये पीताम्बर तो वैकुंठ का है बेटा, ये धरती का नहीं है, न किसी के पृथ्वी पर कोई बना सकता है इसको और न किसी बाजार का खरीदा हुआ है, ये पृथ्वी का है ही नहीं, तो वैकुंठ का है। तो उपेंद्र दत्त जी ने पूछा, गुरुदेव ये कैसे मालूम हो कि वैकुंठ का है? बोले कि मैंने बता दिया ना, विश्वास करो। उपेंद्र दत्त ने पूछा, गुरुदेव कोई उपाय, कोई प्रमाण भी इसका है जिससे पता चल जाए कि ये वैकुंठ का है? तो उनके गुरुजी ने कहा, हाँ बेटा, ये पानी में नहीं भीगेगा, चाहे तुम रात दिन भिगो, इसको कितना ही ताकत से नोचो, कैसे भी नोचो, ये नोचेगा नहीं। कोई भी हथियार से, चाकू से, कैंची से कैसे भी काटो, ये कटेगा नहीं। दहकती हुई आग में, ज्वाला में कैसे भी डाल दो, ये जलेगा नहीं। ये दिव्य है, इस पर प्रकृति का कोई असर नहीं पड़ेगा। जैसे आत्मा को भगवान ने कहा है दूसरे अध्याय में गीता जी में, नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावक, उसी तरह से ये दिव्य है, इसके ऊपर प्रकृति का कोई शासन नहीं हो सकता। अब बस वो गिने चुने साधु थे, गुरुदेव थे, पत्नी थी और उपेंद्र थे। सबके मन में हुआ कि गुरुदेव कह रहे हैं तो चलो परीक्षा ही कर लेते हैं। महाराज परीक्षा की गई, पानी में खूब डाला गया, पानी का एक बूंद भी उसके ऊपर नहीं दिखलाई पड़ा। लोगों ने ताकत से नोचा लेकिन नोचा नहीं, वो एकदम जलती हुई आग में डाला, कुछ भी नहीं जला उसका, कोई रोया भी एक नहीं जला उसमें। कैंची से काटा नहीं कटा, चाकू से काटा नहीं कटा। गुरुदेव ने कहा सब लोग हाथ जोड़ करके प्रणाम करो और माफी मांगो कि प्रभु आपके पीताम्बर के साथ हम लोगों ने बहुत ही गलत व्यवहार किया, हमें माफ़ कर दो। ये वैकुंठ का पीताम्बर है, अब हम लोगों को विश्वास हो गया, हमें क्षमा करो प्रभु, हमने गलत किया इसके साथ।
उपेंद्र दत्त ने और सब संतों ने, उनकी पत्नी ने माफ़ी मांगी हाथ जोड़ करके, प्रभु आपके पीताम्बर के साथ गलत व्यवहार किया, आप मुझे माफ़ कर दो। गुरुदेव ने कहा कि वैकुंठ का है, हमें थोड़ा संदेह था इसलिए ऐसा किया। गुरुदेव ने कहा माफ़ी मांगो, सबने माफ़ी मांगा और बोले कि बेटा इसको बहुत ही संभाल के पूजा में केवल रखो और इसके लिए भगवान से आज्ञा मांगो कि क्या करना चाहिए, प्रभु जरूर आज्ञा देंगे तुमको। रात में उपेंद्र दत्त ने भगवान से प्रार्थना किया कि गुरुदेव ने कहा है कि आप इस पीताम्बर के विषय में कुछ आज्ञा दीजिए। तो स्वप्न में भगवान ने कहा, आप इसको किसी को नहीं दिखाना, तुम इसको फिर दिखाओगे तो लोग तुमको परेशान करेंगे और ये केवल पूजा के लिए छिपा करके रखो और जब तक तुम्हारा जीवन है तब तक ये पीताम्बर रहेगा। जब तुम अपना प्रारब्ध भोग करके शरीर छोड़ोगे तो ये पीताम्बर अंतर्धान हो जाएगा। तुम्हारे बाद ये पीताम्बर किसी के पास नहीं रहेगा, बस तुम्हारे जीवन तक ही रहेगा, किसी को दिखाना नहीं। ये मेरा प्रसाद है तुम्हारे लिए। भगवान कृष्ण ने अंतर्ध्यान हो, भगवान कृष्ण ने स्वप्न में जो बताया उसको बोल करके अंतर्धान हो गए ठाकुर जी। और सुबह जगे तो पीताम्बर को भले संभाल करके पूजा गृह में रखा और गुरु जी को कहा कि प्रभु ने कहा है कि किसी को दिखाना नहीं है, तो अब गुरुदेव भगवान की भी आज्ञा हो गई तो अब मैं इसके किसी को दिखाऊंगा नहीं। जीवन भर उन्होंने रखा। ग्यारह साल फैजाबाद के कॉलेज में रहे, उसके बाद ट्रांसफ़र हो गया, मथुरा हुआ, आगरा हुआ और आगरा से रिटायर्ड हुए वो। फिर वो लखनऊ गए, वहाँ उनका लड़का पढ़ाता था। फिर उसकी, उसका ट्रांसफ़र काशी हो गया, तो काशी में जा कर के वो रहने लगे अपने बच्चे के पास। और काशी में भी वो भगवान की भक्ति में ही एकदम डूबे रहते थे। भगवान का दिव्य पीताम्बर उनके साथ था और कन्हैया की लीला उनके साथ रहती, होती रहती थी। उपेंद्र दत्त के ऊपर भगवान की बहुत भारी कृपा थी। पूरा जीवन काशी में व्यतीत किया और काशी में ही शरीर छोड़ा। उनके बेटे का पत्र गुरु के पास आया, उसने बताया, गुरुदेव, पत्र में लिखा, गुरुदेव पिताजी का शरीर छूटते ही पीताम्बर अंतर्धान हो गया। हम लोगों ने पूजा घर में देखा तो पीताम्बर नहीं था, उनका शरीर छूटते ही पीताम्बर चला गया भगवान के पास।
महाराज, वो ऐसा दैवी पीताम्बर था कि उसकी फ़ोटो खींचने पर फ़ोटो नहीं आती थी। कैमरे से फ़ोटो खींची जाने पर कैमरे की में फ़ोटो उसकी नहीं आती थी। कुछ भी प्रकृति का शासन उसके ऊपर नहीं था। उपेंद्र दत्त जी महाराज एक शिक्षक होकर के गुरु की कृपा से, भगवत कृपा से महान भक्ति को प्राप्त की और महान तमाम लीलाएं उनके साथ भगवान ने की। उसमें से एक लीला का वर्णन मैंने सुनाया आपको। ऐसे ऐसे महान भक्त गृहस्थ में भी होते हैं जो संतों के कृपा पात्र होते हैं, भगवान के भी कृपा पात्र होते हैं। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।